क्या हम मोटापे के शिकार हैं? क्या आप मोटापे के शिकार हो? कैसे तय किया जाता है? मोटापा के ग्रेडेशंस पहले करने होते हैं। कौन कितना मोटा है वो सिर्फ साइज़ से नहीं समझता। जैसे कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ में जो कुश्ती जो लड़ते हैं उनका वजन होता है 150 किलो, हाइट होती है 6 फीट। क्या वो आदमी मोटा है? नहीं, वो मस्कुलर है। वैसे ही कोई आदमी 90 किलो का हो, हाइट उसकी हो 5 फुट, क्या वो मोटापा उसको है? वो हम जानने के लिए उनकी बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस ये करते हैं। बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस में हमें उस आदमी के प्रोटीन्स मतलब मसल्स, बोन्स, बॉडी के अंदर जो भी पानी है और बॉडी के अंदर जितनी फैट है, इस सब का जो एनालिसिस होता है उसको बॉडी कंपोजिशन एनालिसिस कहते हैं। जिन नॉर्मली अपने शरीर में मसल्स ज़्यादा होने चाहिए और फैट्स कम होनी चाहिए, जबकि इसका रेशो उल्टा हो जाता है, फैट्स बढ़ जाती है और मसल्स कम हो जाते हैं, तब उसको मोटापा कहा जाता है। अब इसके अंदर हमें और भी कुछ जानकारी चाहिए, जब भी हम उसको वेस्ट एंड हिप रेशो कहते हैं। वेस्ट मतलब ये लेवल पे उनको मेजर करना है और हिप लेवल पे उनको मेजर करना है। उसका जो फॉर्मूला से, जबकि वेस्ट हिप रेशो 40 से ज़्यादा हो मेल्स में तो वो ख़राब या मोटापा उनको है, और औरतों को 35 के ऊपर उनकी वेस्ट हिप रेशो हो तो उनको मोटापा कहा जाता है। इसके बाद में और एक चीज़ है जिसको हम बॉडी मास इंडेक्स कहते हैं, जिसमें हम ये सिंपल फॉर्मूला है जो वेट इन किलोग्राम्स लेते हैं और उसको हम हाइट इन स्क्वायर मीटर से डिवाइड करते हैं। उसका जो रिज़ल्ट आता है उसके ऊपर हम वो पेशेंट का मोटापा माइल्ड है, मॉडरेट है या सीवियर ओबेसिटी है, वो हम जांच करते हैं। जनरली इसमें भी दो टाइप होते हैं, जो इंटरनेशनल लोग, जो गोरे लोग होते हैं उनका कुछ अलग होता है और एशिया पैसिफिक जो हम लोग हैं उनका कुछ अलग होता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करिए। लिव now, live healthy, सिर्फ सुश्रुता के साथ।
आपके सवालों के जवाब डॉक्टर संजय बोरुडे से पाने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करें नौ शून्य आठ दो आठ चार शून्य नौ पाँच आठ या आप इन्हें ईमेल कर सकते हैं इस आईडी पर info at the rate Sushruta dot co.